नमस्कार साथियों, spring boards academy के नोट्स जो हाथ से लिखे हुए हैं इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने साझा करूंगा। मैं रविंद्र गहलोत आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें। तो दोस्तों, आज की वीडियो का टॉपिक है राजस्थान के इतिहास का पार्ट वन का वीडियो है। इसमें madhyakalin rajasthan ka itihas. तो दोस्तों, madhyakalin rajasthan ka itihas है, इसमें सबसे पहले आता है मेवाड़ का इतिहास। और जो गंगानगर हनुमानगढ़, गंगानगर हनुमानगढ़ वो बागड़ और डूंगरपुर बांसवाड़ा प्रतापगढ़ है, ये वागड़ में आते थे। बागड़ और वागड़ अलग अलग चीज़ें। मेवाड़ के प्राचीन नाम है मेदपात, प्रागवट, सीवी जनपद। सबसे पहला वंश जो दोस्तों इसके अंदर आता है वो गुहिल वंश, गहलोत वंश जिसको बोलते हैं। गुहिल वंश की स्थापना गुहिल ने पाँच सौ छियासठ ईस्वी में की थी। गुहिल वंश की स्थापना पाँच सौ छियासठ ईस्वी में थी। गुहिल वंश की चौबीस शाखाएं थीं। इसमें मेवाड़ के गुहिल सबसे प्रमुख थे। गुहिल शासक सूर्यवंशी हिंदू थे। उस सबसे पहला जो आता है उसमें बप्पा रावल। बप्पा रावल का वास्तविक नाम कालभोज था। यह हरित ऋषि का शिष्य था। सात सौ चौंतीस ईस्वी में मौन मौर्य को हराकर चित्तौड़गढ़ पर अधिकार कर लेता है। राजधानी इसने अपनी जो उदयपुर के अंदर नागदा है वहाँ पे बसाई थी। नागदा में एकलिंग मंदिर का निर्माण करवाया था। मेवाड़ के शासक स्वयं को एकलिंग जी का दीवान मानते थे। बप्पा रावल मुस्लिम सेना को हराते हुए गजनी तक चला गया। वहाँ के राजा सलीम को हरा दिया, अपने भांजे को राजा बनाया। रावलपिंडी जो पाकिस्तान में फिलहाल का शहर का नाम बप्पा रावल के नाम के कारण ही पड़ा है। अब दोस्तों, जो सीवी वेद ने बप्पा रावल की तुलना है वो चार्ल्स मोर्टल यानी जो फ्रांस का कमांडर था चार्ल्स मोर्टल, उससे की है। मेवाड़ में सोने के सिक्के प्रारंभ किए गए थे। एक सौ पंद्रह ग्रेन का सिक्का वहाँ पे प्राप्त हुआ है। जो उपाधियाँ थी बप्पा रावल को वो हिंदू सूरज राजगुरु चकवे यानी चारों दिशाओं को जानने वाला, चकवे मतलब चारों दिशाओं को जानने वाला, अलट जो उनका दूसरा अन्य नाम था वो आलू रावल था। आड़ को दूसरी राजधानी उसने बनाया, जो सॉरी दूसरा जो राजा था वो अल्लर था। अल्लर ने क्या किया, इसका नाम आलू रावल था और आहाड़ को दूसरी राजधानी इसने बनाया था। आहाड़ में वराह मंदिर का निर्माण भी, जो भगवान विष्णु जी का मंदिर है, वो आलू रावल ने यानी अलट ने करवाया था। मेवाड़ में नौकरशाही की स्थापना इसने की थी। अलट ने हुण राजकुमारी हरिया देवी से शादी की थी। उसके बाद में थर्ड है दोस्तों जैत सिंह। जैत सिंह बारह सौ तेरह से पचास ईस्वी तक रहा। भुताड़ा का युद्ध जो हुआ था जैत सिंह और इल्तुतमिश के बीच हुआ था भुताड़ा का युद्ध, और जिसमें जैत सिंह जीत गया था। इल्तुतमिश को इसने हराया था भुताड़ा के युद्ध में। इल्तुतमिश की भागती हुई सेना ने नागदा को लूट लिया। इस जो युद्ध हुआ था भुताड़ा का युद्ध, उस टाइम नागदा में लूटपाट हुई थी। जैतर सिंह ने चित्तौड़ को नई राजधानी बनाया।
जयसिंह सूरी की पुस्तक हमीर मर्दनम भूताला युद्ध की जानकारी देती है। जेतर सिंह का शासनकाल मध्यकालीन मेवाड़ का स्वर्ण काल था। उसके बाद में दोस्तों रतन सिंह तेरह सौ दो ईस्वी से चौदह सौ तीन ईस्वी तक। इसका छोटा भाई कुंभकर्ण नेपाल चला गया, वहाँ गुहिल वंश की राणा शाखा का शासन स्थापित किया। अब, अब इसके बाद में अलाउद्दीन खिलजी का चित्तौड़ पर दोस्तों तेरह सौ तीन में जो आक्रमण होता है उसके कारण क्या थे? कारण सबसे पहला था अलाउद्दीन खिलजी की जो साम्राज्यवादी नीति है, दूसरा व्यापारिक और सामरिक महत्व था, सुल्तान के लिए प्रतिष्ठा का प्रश्न भी था, मेवाड़ का बढ़ता हुआ प्रभाव और पद्मिनी की सुंदरता, ये पांच जो कारण हैं वो चित्तौड़ पर आक्रमण के कारण थे तेरह सौ तीन ईस्वी में जो हुआ। अब दोस्तों पद्मिनी, पद्मिनी कौन थी? सिंहलदीप, सिंहलदीप की राजकुमारी थी, सिंहलदीप की राजकुमारी, और जो उनके पिता थे गंधर्व सेन और माता का नाम था चंपावती। राघव चेतन नामक ब्राह्मण ने अलाउद्दीन खिलजी को पश्चिम के बारे में बताया। पद्मिनी ने सोलह सौ स्त्रियों के साथ जौहर किया था उस टाइम, और तेरह सौ तीन में जो तेरह सौ तीन ईस्वी में वो पहला चित्तौड़ का जो साका हुआ था वो पहला तेरह सौ तीन में हुआ था। अब जो साका क्या किसको बोलते हैं दोस्तों? जौहर प्लस केसरिया, पहले जौहर होता था। जैसे अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ पर अधिकार कर लिया और उसका नाम बदलकर चित्तौड़ का खिजराबाद कर दिया था। चित्तौड़ अपने बेटे खिजर खां को दे दिया। खिजर खां ने गंभीरी नदी पर पुल बनाया था। खिजर खां ने यहाँ पर मकबरे का निर्माण भी करवाया। इस मकबरे के फारसी लेख में अलाउद्दीन खिलजी को ईश्वर की छाया तथा संसार का रक्षक यानी बताया गया है, ईश्वर का अवतार भी बताया गया है। थोड़े दिनों बाद चित्तौड़ माल मालदेव सोनगरा को दे दिया गया। मालदेव सोनगरा को मोहल्ला मालदेव कहा जाता है। अब रही बात दोस्तों, गोरा और बादल इस साके में <clears throat> लड़ते हुए मारे गए थे। गोरा बादल की हत्या कब हुई थी? जो चित्तौड़ का पहला साका था तेरह सौ उसमें। अलाउद्दीन खिलजी ने चित्तौड़ में अस्सी हज़ार लोगों का कत्लेआम करवाया था। मलिक मोहम्मद जायसी की पुस्तक जो पद्मावत है, जो अवधी भाषा में है और पंद्रह सौ चालीस में लिखी गई थी, उसके तहत जेम्स टोड और मोहनोत नैन्सी ने भी इस कहानी को भी स्वीकार किया है और जो सूर्यमल मिश्र है उन्होंने भी इस कहानी को स्वीकार कर दिया। अमीर खुसरो की जो पुस्तक है खजाइन उल फतूह तारीख इलाही जिसको बोलते हैं, में चित्तौड़ आक्रमण का वर्णन किया गया है। राहुल उपाधि का राहुल उपाधि का प्रयोग करने वाला अंतिम राजा था। गोरा बादल का बलिदान हमें सिखाता है कि जब देश की पर आपत्ति आए तो प्रत्येक व्यक्ति को अपना सर्वस्व न्यौछावर कर देश देश रक्षा में लग जाना चाहिए। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में जय हिंद जरूर डालिएगा। अब राजा मीर हमीर की बात है। मालदेव सोनगरा के बेटे बन बनवीर सोनगरा को हराकर मेवाड़ का शासक बना। हमीर सिसोदा गांव का था।
राजा हमीर इसलिए यहाँ से गुहिल वंश की सिसोदिया शाखा का राज्य प्रारंभ हुआ, यानी गुहिल वंश के बाद में जो सिसोदिया हुए थे वो इसे हमीर सिसोदा से स्टार्ट हुए थे। सिसोदा गांव की स्थापना राहप ने की थी। हमीर ने राणा उपाधि का प्रयोग किया था। हमीर को मेवाड़ का उद्धारक भी कहा जाता है। कुंभलगढ़ प्रशस्ति में हमीर को विषम घाटी पचानन कहा गया। विषम घाटी पचानन कुंभलगढ़ प्रशस्ति के अंदर जो कहा गया है। रसिक प्रिया में हमीर को वीर राजा कहा गया है। और हम हमीर ने चित्तौड़ में बकड़ी माता का मंदिर बनवाया था। बरबड़ी माता मेवाड़ की गोहिल वंश की इष्ट देवी थी। जो मेवाड़ का गोहिल वंश थे उनकी माता कौन थी? बरबड़ी देवी। बाण मा बाण माता मेवाड़ की गोहिल वंश की कुल देवी थी। ठीक है, ये थोड़ा सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। लक्ष्य लाखा तेरह सौ बयासी से चौदह सौ इक्कीस में इसने क्या किया कि जावर जो उदयपुर के अंदर है में चांदी की खान प्राप्त हुई है। और एक बंजारे ने पिछोला झील, जो पिछोला झील आप उदयपुर गए हो कई बार देखी होगी, उसका निर्माण एक बंजारे ने कराया था जो कि एक घुमक्कड़ व्यापारी था। पिछोला झील के पास नटनी का चबूतरा भी है, ये भी जरूर देखा होगा आपने। कुंभा हाड़ा नकली बूंदी की रक्षा करते हुए मारा गया। अब दोस्तों मेवाड़ में जो लाखा राणा है उसका पुत्र था चूड़ा, जो मारवाड़ का भीष्म भी जिसको बोलते थे, और राणा लाखा ये हंसाबाई का पुत्र था। ठीक है, और इसने इसकी पुत्र ये मारवाड़ के अंदर ये चूड़ा राजा हुआ था, उसकी पुत्री हंसाबाई थी, सॉरी, जो राणा लाखा की भी पुत्री थी। और, और इधर इस जो चूड़ा का पुत्र था वो रणमल था, चूड़ा का जो पुत्र था वो रणमल था। अब आइए देखते हैं कि मारवाड़ के राजा चूड़ा, यानी जो ये चूड़ा मारवाड़ का राजा था, इसने की बेटी हंसाबाई की शादी मेवाड़ के राणा लाखा से कर, सॉरी इसकी शादी से करवा दी। अब इस समय लाखा के बेटे ने चूड़ा में प्रतिज्ञा की कि वह मेवाड़ का अगला राजा नहीं बनेगा। जो लाखा का बेटा था चूड़ा, ये चूड़ा, इसने प्रतिज्ञा की कि वह मेवाड़ का राजा नहीं बनेगा। ठीक है, अब ये मेवाड़ का राजा नहीं बनेगा तो हंसाबाई के बेटे को मेवाड़ का अगला राजा बनाएगा। ये जो हंसाबाई थी इसको जो पुत्र हुआ था उसको मेवाड़ का राजा बनाया गया। तो दोस्तों अब चूड़ा को मेवाड़ का भीष्म भी कहा जाता है। ये जो चूड़ा था इसको मेवाड़ का भीष्म भी कहा जाता है। चूड़ा को इस बलिदान के कारण कई विशेषाधिकार दिए गए। जो इसने बलिदान दिया था राजा ने बनने का, तो उसमें जो प्रमुख जो पांच बलिदान थे वो सॉरी वो विशेषाधिकार थे वो ये कि मेवाड़ के जो सोलह प्रथम श्रेणी ठिकानों में से चार चूड़ा को दिए जाएंगे। इसमें सलूम्बर जो उदयपुर में शामिल था। सलूम्बर का सामंत मेवाड़ का सेनापति होगा। जो भी सलूम्बर का सामंत होगा वो मेवाड़ का सेनापति होगा। सलूम्बर का सामंत मेवाड़ के राजा का राज तिलक करेगा। और राणा की राज सॉरी राणा की अनुपस्थिति में सलूम्बर का समान सामंत राजधानी संभालेगा अगर राजा वहाँ नहीं है तो। मेवाड़ के सभी कागज पत्रों पर राणा के साथ सलूम्बर का सामंत भी हस्ताक्षर करेगा।
मेवाड़ के प्रशासन में सलूम्बर का क्या महत्व था? तो दोस्तों ये पचास शब्दों में अगर लिखना है तो इसको लिखना है। क्वेश्चन नंबर रावल सेना की सबसे अगली टुकड़ी और चंदावल सेना की पीछे की टुकड़ी। अब सातवां दोस्तों चौदह सौ इक्कीस से चौदह सौ तैंतीस के बीच में जो मोकल हुआ था सातवां राजा, वो हंसाबाई का पुत्र था। हंसाबाई आपने देखा था, और चूड़ा को संरक्षक बनाया गया था, इसका संरक्षक चूड़ा को बनाया गया था। हंसाबाई के अविश्वास के कारण चूड़ा मालवा चला गया। होसंगा मालवा का उस टाइम शासक था। हंसाबाई का भाई रणमल मोकल का संरक्षक बना। जो हंसाबाई का था भाई था वो रणमल, वो मोकल का संरक्षक बन गया। मोकल ने एक लिंग मंदिर की चार दीवारी का निर्माण करवाया। समिदेश्वर मंदिर जो चित्तौड़गढ़ के अंदर है उसका पुनर्निर्माण करवाया। पहले इस मंदिर का नाम त्रिभुवन नारायण मंदिर था तथा भोजपुरी ने इसका निर्माण करवाया था। चौदह सौ तैंतीस में झीलवाड़ा जो राजसमंद के अंदर है नामक स्थान पर चाचा मेरा महपवार ने मोकल की हत्या कर दी, जो कि अहमदाबाद गुजरात में चला वो था। अब बात करते हैं दोस्तों आठवां राजा कुंभा, चौदह सौ तैंतीस से चौदह सौ अड़सठ के बीच में राणा कुंभा जो उसने किया कि रणमल कुंभा का संरक्षक बना था। कुंभा ने रणमल की सहायता से अपने पिता की हत्या का बदला लिया। मेवाड़ दरबार में रणमल का प्रभाव बढ़ गया। उसने सिसोदिया के नेता राघव ने देव की हत्या कर दी, जो चूड़ा का भाई था। राघव देव चूड़ा का भाई था। हंसा देव हंसाबाई ने मालवा से चूड़ा को वापस बुला लिया। भारमली की सहायता से रणमल को मार दिया। रणमल का बेटा जोधा भाग गया और बीकानेर के पास कोहानी गांव में शरण ली और चूड़ा ने मंडोर पर अधिकार कर लिया, जो मारवाड़ की उस दौरान राजधानी थी। कौन सी? मंडोर। आंवला बावल की संधि, आंवल बावल की संधि जो कुंभा और जोधा के बीच में हुई थी चौदह सौ तिरपन में। इस संधि में क्या हुआ कि दोस्तों इस संधि द्वारा मारवाड़ जो मारवाड़ है वो जोधा को वापस दे दिया गया। सोजत जो पाली के अंदर पड़ता है को मारवाड़ में मेवाड़ की सीमा बनाया गया। सोजत और ये मेवाड़ हो गया इधर, ये सोजत है, ये सोजत है, ये मारवाड़ मेवाड़ हो गया, तो इसको सीमा बना दिया गया। अब दोस्तों जोधा की बेटी श्रृंगार कंवर की शादी कुंभा के बेटे रायमल के साथ कर दी। सारंगपुर का युद्ध चौदह सौ सैंतीस में कुंभा और मोहम्मद खिलजी के बीच, यानी जो मालवा का शासक था, हुआ। कारण क्या था? मोहम्मद खिलजी ने मोकल के हत्यारों को शरण दी थी, इससे बुरा मान गया वो और उसने कुंभा के साथ में युद्ध कर लिया। कुंभा इस युद्ध में जीत गया और जीत के बाद उसने चित्तौड़गढ़ में विजय स्तंभ बनवाया था। चंपानेर की संधि हुई थी चौदह सौ छप्पन में। <clears throat> Qutubuddin Shah plus Mohammad Khilji, जो कुतुबुद्दीन शाह था वो गुजरात का शासक था, मोहम्मद बिन खिलजी मालवा का शासक था। उद्देश्य कुंभा को हराना। इन दोनों ने एक संधि की थी चंपानेर। कुंभा को हराने के लिए कौन सी संधि की थी? चंपानेर की संधि। अब दोस्तों बदनौर का युद्ध हुआ था, बदनौर पड़ता है भीलवाड़ा में।
बदनौर का युद्ध भीलवाड़ा में हुआ। इसमें चौदह सौ सत्तावन में कुंभा ने दोनों को एक साथ हरा दिया। कुंभा ने सिरोही के सहमल देवड़ा को हराया। नागौर में दोस्तों एक शम्स खां और दूसरा मुजाहिदीन खां, उसने कुंभा ने भी इससे सहायता दी शख्स खां को, और कुंभा ने मुजाहिदीन खां ने कुंभा को हराया, ठीक है। और शख्स खां ने इसकी सहायता की। जो सांस्कृतिक उपलब्धियां हैं दोस्तों वो है स्थापत्य कला। कुंभा को राजस्थान की स्थापत्य कला का जनक कहा जाता है। ये पुराना क्वेश्चन है लेकिन आपको ध्यान रखना जरूरी है। विजय स्तंभ, इसके जो विजय स्तंभ के दूसरे नाम क्या है दोस्तों? कीर्ति स्तंभ, विष्णु ध्वज, गरुड़ ध्वज, मूर्तियों का अजायब घर, भारतीय मूर्तिकला का विश्वकोश, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, अब देख लीजिएगा। यह नौ मंजिली इमारत है। इसकी लंबाई है वो 122 फीट है, चौड़ाई 30 फीट है। वास्तुकार इसका जेत्ता पूजा पोसा नापा, सॉरी पोमा नापा। राजस्थान पुलिस व राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड का प्रतीक भी विजय स्तंभ है, ठीक है। और वीर सावरकर के संगठन अभिनव भारत का प्रतीक चिन्ह भी यही था। राजस्थान की पहली इमारत जिस पर डाक टिकट जारी किया गया था, राजस्थान की पहली इमारत जिस पर डाक टिकट जारी किया गया था वो विजय स्तंभ, ठीक है। जेम्स टोड ने विजय स्तंभ की तुलना कुतुब मीनार से की है। किसने की है? जेम्स टोड ने। और फर्ग्यूसन ने विजय स्तंभ की तुलना टार्जन टावर से की है। और स्वरूप सिंह ने इसको पुनर्निर्माण करवाया था। विजय स्तंभ की आठवीं मंजिल पर कोई मूर्ति नहीं है। तीन मंजिल में नौ बार अरबी भाषा में अल्लाह लिखा हुआ है। कीर्ति स्तंभ प्रस्तुति के लेखक है अत्रि महेश। किले, कवि राजा श्यामल जी की पुस्तक वीर विनोद के अनुसार कुंभा ने मेवाड़ के चौरासी किलो में से बत्तीस किलो का निर्माण करवाया था। जो चौरासी किले हैं उनमें से बत्तीस जो किले बने हुए हैं वो राणा इसने कुंभा ने करवाए हैं। कुंभलगढ़ जो सबसे पहला आता है, जिस जो राजसमंद के अंदर पड़ता है, वास्तुकार हैं उसके मंडन। इस किले को मेवाड़ मारवाड़ का सीमा प्रहरी कहा जाता है। इसका सबसे ऊंचा महल है वो कटारगढ़ है, जो कुंभा का निजी आवास था। इसे मेवाड़ की आंख भी कहा जाता है। कुंभलगढ़ प्रस्तुति का लेखक है महेश। इस प्रस्तुति में कुंभा को धर्म पवित्रता का अवतार कहा गया है। देखिए दोस्तों, अचलगढ़ है जो सिरोही के अंदर, अचलगढ़ चौदह सौ बावन कुंभा ने इसका पुराना नाम वो पुनर्निर्माण करवाया था अचलगढ़ झील का। बासंती दुर्ग, बासंती दुर्ग सिरोही के अंदर है। मथान दुर्ग मेरा मेरो पर नियंत्रण के लिए ये सिरोही में है। और जो भीमट दुर्ग है ये भील जनजाति पर नियंत्रण हेतु बनाया गया था। चित्तौड़गढ़, अचलगढ़ व कुंभलगढ़ में कुंभ स्वामी यानी विष्णु जी के मंदिर बनवाए गए। चित्तौड़ में श्रृंगार चंवरी मंदिर बनवाया गया। रणकपुर जैन मंदिरों का निर्माण चौदह सौ उनतालीस में धरणकुसा ने करवाया। इसमें चौमुखा मंदिर सबसे प्रसिद्ध है और इसके वास्तुकार थे दयाक। इसमें भगवान आदिनाथ की मूर्ति लगी हुई है। इसमें चौदह सौ चौवालीस स्तंभ है, इसलिए स्तंभों का अजायब घर भी इसको कहा जाता है।
और जैन कीर्ति स्तंभ बारहवीं शताब्दी में जीजा शाह जो जैन व्यापारी था बघेरवाल, उसने करवाया था। चित्तौड़ के किले में सात मंजिली इमारत है, इसे आदिनाथ स्मारक भी कहा जाता है, आदिनाथ को समर्पित है ये। अब कुंभा का जो साहित्य है दोस्तों, कुंभा एक अच्छा संगीतज्ञ था। <clears throat> यह वीणा बजाने का शौकीन था। संगीत गुरु इसके थे सारंग व्यास, और इसकी जो पुस्तकें थी इसकी सुधा प्रबंध, कामराज रतिसार जो सात भागों में, संगीत सुधा, संगीत मीमांसा, संगीत राज जो पांच भाग में है, जिसके अंदर पांच कौन से भाग है, पाठ्य रत्न, गीत रत्न, नृत्य रत्न, कोश वाद्य रत्न और जयदेव की गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नाम से टीका लिखी गई। कुंभा ने सारंग देव की संगीत रत्नाकर पर टीका लिखी। कुंभा चंडी शतक पर टीका लिखी जो बाणभट्ट की थी। कुंभा मेवाड़ी, कन्नड़ व मराठी भाषाएं जानता था। कुंभा ने चार नाटकों की रचना की थी। कुंभा के दरबार के जो विद्वान थे वो थे कान्हा व्यास, मेहा, मंडन, और उनकी पुस्तक थी कान्हा व्यास की एकलिंग महाकाव्य महात्म्य, और मेहा की थी तीर्थमाला, और जो मंडन थे वो वास्तुकार थे, उनकी बुक्स थी सॉरी वास्तुकार, देवमूर्ति प्रकरण, राजवल्लभ, रूप मंडन, मूर्ति कोनक मंडन, धनुष निर्माण के बारे में। अब ना, जो नाथा था वो मंडन का भाई था और उसकी बुक थी वास्तु मंजरी। गोविंद मंडन का बेटा था, उसकी बुक थी द्वार दीपिका, उद्धार धोरणी, कलानिधि, मंदिर के शिखर निर्माण का जानकारी, सार समुच्चय, आयुर्वेद के बारे में इसमें जानकारी है। रमाबाई थी वो कुंभा की बेटी थी, अपने पिता की तरह वो भी संगीत में रुचि रखती थी। उपाधि उसे बागेश्वरी की दी गई थी, इसे जावर क्षेत्र दिया गया था। तिल्ला भट्ट और हीरानंद मुनि कुंभा के गुरु थे। कविराज की उपाधि कुंभा ने इनको दी थी। सोमदेव, सोमसुंदर, जयशेखर और भुवन कीर्ति इनको जैन मुनि, ये जैन मुनि थे, चार जैन मुनि। दोस्तों कुंभा ने जैनों का तीर्थ यात्रा पर ला दिया गया था। क्या उपाधियाँ थी कि हिंदू सुल्तान मुस्लिम सेना को हराने के कारण, अभिनव भरताचार्य संगीत के कारण, जो मुस्लिम जैन थे उन तीर्थकार उन्होंने इनको ये उपमाएं दी थी, जो उपाधियाँ। हाल गुरु पहाड़ी के किले जीतने वाला, चाप गुरु धनुष कला के कारण, परम भागवत विष्णु और गुप्त आदिवरा गुर्जर प्रतिहार इसलिए। और कुंभा की हत्या उसके बेटे ने कर दी थी कुंभलगढ़ के अंदर, और जिसमें मारा गया था कुंभा उदना ने। रायमल दोस्तों नौवां राजा था चौदह सौ तिहत्तर से पंद्रह सौ नौ में।
एकलिंग मंदिर का वर्तमान स्वरूप बनाया गया। रानी कंवर ने धौसंडी में बावड़ी का निर्माण करवाया। जो धौसंडी अभिलेख है वो दोस्तों संस्कृत भाषा में लिखा हुआ है और डी आर भंडारकर ने इसको पढ़ा है ब्राह्मी लिपि में। और दोवीं शताब्दी ईसा पूर्व का ये अभिलेख है। राजस्थान के वैष्णव धर्म की जानकारी इसमें मिलती है सबसे पहले, और ये प्राचीन अभिलेख है और इसमें भागवत धर्म यानी जो वैष्णव धर्म है उसकी जानकारी है और ये संस्कृत भाषा में है। पृथ्वीराज, अब दोस्तों पृथ्वीराज रायमल का सबसे बड़ा बेटा था। इसे उड़ना राजकुमार कहा जाता है। अपनी रानी तारा के नाम पर अजमेर जिले का नाम बदलकर तारागढ़ कर दिया गया था। कुंभलगढ़ के किले में पृथ्वीराज की बारह खंभों की छतरी है। जयमल यह सोलंकियों के खिलाफ लड़ता हुआ मारा गया था। संग्राम सिंह, अब आ गया दोस्तों टेंथ जो राणा सांगा है पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ अट्ठाईस। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही काफ़ी है। वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा तो आप भी बोर हो जाओगे, परेशान हो जाओगे। तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा हो। प्लीज़ अगर आपको इसी तरह के आगे और मैं पूरे सिलेबस के साथ में करवाऊँगा तो दोस्तों बने रहिए मेरे साथ, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। अगले वीडियो में फिर मैं रविंद्र गहलोत आपसे मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।